हेलो दोस्तो और वेलकम बैक अगें नौ माइनम इस सिधान वीदुबे हम आज बात करेंगे लैटरल वेंटरिकल की तो वेंटरिकल सिस्टम के बारे में मेरे मेरे अंदर काफी जादा थौट आ रहे हैं कि प्रिविएस वीडियो में काफी जादा बात किया कैविटी के बारे वेंटरिकल को एकस्प्लेंड करने के बाद जो बेसिक्स हैं बात में एडवांस लेवल की भी आएंगी उसके बाद हम ब्रेन के पार्ट भी अच्छे से जानेंगे लाइक से रब्परम ब्रेंस्टम के जो तीन पार्ट वेरी इंपॉर्टन लिए इंपॉर्ट अप्ला यह कवर करना थूड़ा सा थिविकल्ट है गटा हम ट्राइब करते हैं कि उतना कवर कर सके जितना आपको जल्दी रिकॉल हो तो लेट्स विगन हाँ टौपिक तो आज का टौपिक है लाट्रल वेंट्रिकल्ट हैं आम एक ही फंट्रीक्ल बात करेंगे काफry ज़दा इंपोर्टेंट है तो लेटरल वेंट्रिकल के बात करनेidé पहले content यह कि लेटरल वेंट्रीकल प्रिसेंट कहते हैं जुक्त प्रीविस वीडियो मैंने बताए तो लेकर यह लेटरल वेंट्रिकल इतके हुता है सेप्रम यह basically दो ventricle होते हैं and left side and right side and two ventricle मिला कि हम lateral ventricle बोलते हैं it's like a hollow canal and the cavity like structure in brain जो भी cavity like structure रहता है canal type का जो भी hollow रहता है अंदर से उसको हम लोग brain में ventricle बोलते हैं यह तीन type की ventricles होते हैं बारे में अगर मैं बात करूँ तो इसमें चार से बारे में बात करो तो इसमें Чार पारे में चार पारे कोन कौन से हैं तो काफी जादा important है, तो central part की आगर मैं बात करो, तो यह basically इसका roof कौन बनाता है, तो roof बनाता है corpus callism, corpus callism भी एक बहुत important topic है for anatomy paper of the first year, बना उसको हम अलग से video में बात करेंगे, तो जो corpus callism है, उसका जो trunk होता है, उससे उसका roof बनता है, floor कौन बनाएगा, तो floor बनाएगा superior surface of thalamus, thalamus क्या है, previous video में as usual मैंने बता है, thalamus is a part of what, part of dyencephalon, that is also a sub-part of the forebrain, तो thalamus का superior surface है, उसका floor बनाएगा, जो उसका roof है, वो बनाएगा, trunk of corpus callism, and उसका medial border है, वो septum palycidum बनाएगा, तो यहाँ पे हमने central and body part के बाद हम बात कर ली, now next, next part है, उसके जो horn है, तीन ह होन, तो उसके तीन होन है, anterior, posterior and inferior होन, तो हम लोग फटाफट anterior होन के बारे बात करते है, तो दोस्तों, अगर मैं anterior होन की बात करूँ, तो anterior होन, basically उसका जो roof है, वो roof कौन बनाएगा, वो है, बनाएगा anterior part of the trunk of the corpus callism, और anterior ही उसके क्या रहेगा, genuine rostrum part of the corpus callism, and उसका basically floor कौ at nucleus, and उसका medial border as usual, हमारा septum palisadum बनाएगा, now move to next part, that is the posterior होन, तो दोस्तों, posterior होन, basically उसका जो roof रहेगा, and lateral वाल, वो दोनों भी बनेगा, वो दोनों भी tapetum of the corpus callism, ये बनाएगा उसका roof and lateral वाल, जबकि उसका जो medial वाल है, वो उपर से, याने, अबाव से, bulb of posterior होन, and below calcar avis, ये दोनों पार्ट about and below से, उसका बनाएगे medial वाल, and जबकि roof and lateral वाल, कौन बनाएगा, वो बनाएगा, tapetum of corpus callism, so, यहाँ पर हमने दो होन कम्प्लेट कर लिए, anterior posterior, now next, है inferior होन, now, दोस्टो, अगर मैं बात करूँ, inferior होन के बारे में, तो inferior होन, basically, roof or lateral wall, as usual, जैसे, अमने पोशिय होन में देगा था, वो बनाएगा, tapetum of the corpus callism, and one more part, that is the tail of the qualit nucleus, and दो-चार पार्ट और, वो आप book से, anatomy volume 4, से पढ़ सकते हो, now, next, अगर मैं बात करूँ, तो दोस्टो, यहां पे middle wall नहीं है, यहां पे floor, floor बनाएगा पैस hippocampus, and hippocampus, and etc, other parts also there, in that particular section, now, यहां पे हमने lateral ventricle के बारे में जान लिया, उसका जो location है, वो भी जान लिया, central part में रहता है, cerebrum के, just centrally, एक hollow cavity, that is called as lateral ventricle, so दोस्टो, that's it for today, and thanks for watching.